Hello friends, welcome back to our channel. I hope आप अच्छे से अपनी बोर्ड एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होंगे। तो आज की जो वीडियो है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज की वीडियो में हम करने वाले हैं एक important topic chemistry class twelfth का उपसहसंयोजन यौगिकों के नामकरण के नियम। जो हमारे कोऑर्डिनेट कंपाउंड्स होते हैं उनकी iupac कैसे होती है उसके बारे में आज हम जानेंगे और उसको हम सीखेंगे कि जो iupac है वो कैसे होगी। बहुत ईजी है, बहुत इजी मेथड से मैं आपको बताऊंगी, समझाऊंगी, तो वीडियो में पूरा बने रहिएगा। और अगर वीडियो को अच्छी, अगर वीडियो अच्छी लगे आपको एंड में तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं, टॉपिक है हमारा rules for naming coordinate compounds. जो भी कोऑर्डिनेट कंपाउंड्स, कोऑर्डिनेट कंपाउंड्स क्या होते हैं, जटिल यौगिक। जैसे मैं आपको एग्जांपल दिखा देती हूँ, जैसे आप ये देख पा रहे हैं ये हमारे कोऑर्डिनेट कंपाउंड्स हैं, इन्हीं की हम iupac पढ़ने वाले हैं, इनकी इन्हीं की हम iupac करने वाले हैं। तो iupac कैसे करेंगे, इसी के हम नियम पढ़ेंगे सबसे पहले, ठीक है। और जिनको नहीं पता iupac की फुल फॉर्म क्या होती है, तो यहाँ लिख रही है international union, union of pure and applied chemistry. यहाँ Chemistry है, ठीक है। तो यहाँ पे पूरी iupac की फुल फॉर्म है ये। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो जो नियम होते हैं ना, सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिखाया था अभी, तो यहाँ पे मैं तुम्हें तीन चीज़ें बता देती हूँ कि ये हमारा है, जैसे आपको पता है कि मेटल्स कौन-कौन से होते हैं, धातु, तो धातु आयन होते हैं जो लिगेंडों से कनेक्टेड रहते हैं। अब लिगेंड्स क्या होते हैं, मैं लिगेंड देखो iupac के नियम पढ़ने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि लिगेंड्स क्या होते हैं। तो जो लिगेंड्स होते हैं ना, यहाँ पे आप एग्जांपल देख पा रहे हो, तो यहाँ पे जो हमारा क्रोमियम है वो धातु आयन है। क्या है, धातु आयन। और ये जो आसपास में इसके कनेक्टेड हैं वो लिगेंड्स कहलाते हैं। लिगेंड्स जो दाता परमाणु होते हैं, जो धातु आयन्स को अपने इलेक्ट्रॉन युग्म दान करते हैं, ठीक है। तो लिगेंड मैंने इसलिए बताया आपको क्योंकि इस नियम में बहुत इंपॉर्टेंट है, सबके हमें लिगेंड का नामकरण करना होता है, धातु आयन का नामकरण करना होता है। तो देखो हम नियम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले है नामकरण हेतु नियम। तो कौन-कौन से नियम है हम उनको पढ़ लेते हैं। तो हमारा फर्स्ट पॉइंट है साधारण लवणों के समान, साधारण लवणों मतलब जो नॉर्मल हमारे कंपाउंड्स होते हैं उन्हीं के समान उपसहसंयोजन यौगिकों में भी धनायन का नाम पहले लिखा जाता है। अब धनायन ऋणायन क्या होता है इसमें वो भी आपको बता देती हूँ। जैसे आपको ये क्वेश्चन दे दिया जाएगा, ये एग्जाम्पल है, ठीक है, ऐसे आपको क्वेश्चन दे दिया जाएगा और आपको इसकी iupac करनी है। तो सबसे पहले आप इसे जानिएगा कि पॉजिटिव पार्ट कौन सा है और नेगेटिव पार्ट कौन सा है। तो देखो जैसे यहाँ पर तो ना पॉजिटिव है ना नेगेटिव है, तो मैं आपको एग्जांपल देती हूँ।
जैसे ये आपके पास क्वेश्चन आया है पेपर में और आपको इसकी I U I U P S C करने को बोला गया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, सबसे पहले यहाँ देखो जो ब्रैकेट के बाहर कोई भी कंपाउंड है तो वो हमारा पॉजिटिव पार्ट है। क्या है, अगर वो आखिर आगे लिखा गया है तो जो आगे वाला होता है वो हमेशा पॉजिटिव होता है और जो पीछे है वो हमेशा नेगेटिव वाला पार्ट है। तो यहाँ पर पॉजिटिव पार्ट ये है और नेगेटिव पार्ट ये है, ठीक है। अगर आप वीडियो को एंड तक देखेंगे ना तो आपको मैं एक ट्रिक बताऊंगी इसे सॉल्व करने की, iupac को बहुत ईजी ट्रिक है वो, ठीक है। तो देखो ये जो पॉजिटिव पार्ट है तो इन्होंने बोला है कि उपसहसंयोजन यौगिकों में भी धनायन का नाम पहले लिखा जाता है। जो भी पॉजिटिव पार्ट है पहले उसका नाम लिखेंगे, फिर नेगेटिव पार्ट का नाम लिखेंगे। उसके बाद अगर पॉजिटिव पार्ट में ही लिगेंड्स भी हैं, जैसे यहाँ पे लिगेंड क्या है हमारा ये है और ये हमारा धातु आयन है, तो अगर पॉजिटिव पार्ट में, अ, अगर लिगेंड भी है तो सबसे पहले हम लिगेंड का नाम लिखते हैं, फिर धातु आयन का, बाद में ऋणायन का नाम लिखते हैं। अभी तो ये नेगेटिव में है। अब एग्जाम्पल दे देती हूँ मैं आपको। जैसे अगर एग्जाम्पल आता है हमारा C O C L two, C O C L two N S three का होल फोर और यहाँ जाता है एस ओ फोर। तो इसमें देखो आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर पहले क्या था, ब्रैकेट पीछे था, अब ब्रैकेट आगे है। तो ब्रैकेट आगे पीछे से मतलब नहीं है, जो भी कंपाउंड जो भी चीज़ हमारी आगे है वो पॉजिटिव रहती है और जो पीछे है वो नेगेटिव रहती है, ठीक है। तो ये हमारा पॉजिटिव पार्ट है और ये हमारा नेगेटिव पार्ट है। यहाँ पर ये हमारा पॉजिटिव पार्ट था और ये नेगेटिव पार्ट था। तो उन्होंने क्या बोला, सबसे पहले हम, अ, पॉजिटिव पार्ट का नामकरण करेंगे। तो उसका नामकरण क्या हो गया, पोटेशियम, सिर्फ पोटेशियम लिख देंगे क्योंकि आपको पता है कि इसका नाम पोटेशियम होता है। इसके बाद अब वो ये बोल रहे हैं अगर पॉजिटिव पार्ट में ये चीज़ें आ जाएं जिसमें लिगेंड भी है और धातु आयन भी है, तो सबसे पहले हम लिगेंड का नाम लिखते हैं। किसका नाम लिखते हैं, लिगेंड का नाम। उसके बाद हम लिखेंगे धातु आयन का नाम। किसका नाम लिखेंगे, धातु आयन का नाम। और एक और बात याद रखना, धातु आयन का नाम लिखने के बाद उसकी ऑक्सीकरण संख्या भी लिखते हैं। धातु आयन के नाम के बाद उसकी ऑक्सीकरण संख्या भी लिखते हैं, वो भी किसमें, रोमन में लिखते हैं। रोमन का मतलब जैसे फर्स्ट, सेकंड, तो इसको ऐसे लिखते हैं धातु आयन की, जो यहाँ पे धातु आयन है ना, इसकी ऑक्सीकरण संख्या लिखेंगे। अभी हम एग्जाम्पल करेंगे तो समझ में आ जाएगा, बस थोड़ी बहुत थ्योरी वाली चीज़ें हैं उनको अच्छे से समझिएगा, ठीक है। उसके बाद अब ये पूरा कंप्लीट हो गया, लिगेंड के नाम लिख दिया हमने और फिर धातु आयन का नाम लिख दिया, धातु आयन की ऑक्सीकरण संख्या भी लिख गई। हाँ, अगर आपको ऑक्सीकरण संख्या निकालनी नहीं आती है तो हमने अपने हमारे चैनल पे ऑक्सीकरण, तो लास्ट ही मैंने ऑक्सीकरण संख्या निकालने की एक वीडियो बनाई थी, उसको आप जाके देख सकते हैं। बहुत ईजी और बहुत शॉर्ट वीडियो है, आराम से देखिएगा उसे, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं, अब हमारा पॉजिटिव पार्ट कंप्लीट हो चुका है, अब हम लिखेंगे नेगेटिव पार्ट। तो नेगेटिव पार्ट का नाम, उसके बाद में ऋणायन का नाम लिखते हैं। जो भी नेगेटिव पार्ट में आया है उसका नाम लिख देते हैं। जैसे यहाँ पे सल्फेट है तो सल्फेट लिख दो, सिंपल।
ठीक है, अब थर्ड पॉइंट है। अब तुम्हें पता है जब तुम iupac करते हो नॉर्मल कार्बन वाली भी, तो अगर उसमें दो प्रीफिक्स आ जाए हमारे सेम सेम, जैसे क्लोरीन क्लोरीन आ गए, तो हम क्या लगाते हैं, डाई क्लोरो लगाते हैं, नहीं लगाते हैं। वैसे ही यहाँ पर भी होता है, यदि दो अथवा भिन्न भिन्न प्रकार के लिगेंड उपस्थित हों तब लिगेंड के नामकरण का क्रम उनके अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में व्यवस्थित होता है। इन्होंने ये बोला है, जैसे इस कंपाउंड में दो क्लो-, दो लिगेंड्स आ गए हैं, ये एमीन है और ये क्लोरीन है, तो अगर, अगर दो भिन्न भिन्न प्रकार के या सेम प्रकार के भी आ जाएं तो सबसे पहले नाम किसका लिखेंगे, अल्फ़ाबेटिकली अकॉर्डिंग करेंगे। जैसे एमीन पहले आता है तो पहले एमीन का नाम होगा, फिर क्लोरीन आता है तो फिर क्लोरीन का नाम होगा। ठीक है, समझ गए इस पॉइंट को। नेक्स्ट है, <clears throat> इसमें बोला है अगर दो लिगेंड समान नाम के हैं, अगर जो लिगेंड है हमारे दो लिगेंड हैं तो वो समान नाम के आ गए, जैसे क्लोरीन और क्लोरीन ही आ गया, तो हम उसमें क्या लगाते थे, डाई ट्राई टेट्रा आदि लगाते हैं। ठीक है, तो अगर लिगेंड समान नाम के हैं तो डाई ट्राई टेट्रा जो भी उसके डिपेंड करता है, डाई आता है दो के लिए, ट्राई आता है तीन के लिए, टेट्रा आता है चार के लिए। तो जो भी आपको लिखना है डाई आता, तो जो भी आपको लिखना है वो आप लिख सकते हैं, जो भी आपको दे रखा है उस अकॉर्डिंग आप यहाँ पे लिख देंगे। इसके बाद लास्ट पॉइंट है हमारा, यदि लिगेंड के नाम में पहले से ही डाई टाई टेट्रा लगे हों, मतलब अगर लिगेंड के नाम में पहले ही डाई टाई टेट्रा होता है किसी किसी लिगेंड में पहले से ही डाई ट्राई, जैसे यहाँ पे देखो ई एन का होल ट्वाइस है, तो इसका जो नाम होता है ना वो होता है एथिलीन डाई टेट्रा एमीन, तो टेट्रा पहले से लग रहा है, तो इसमें अगर लगे हों तो उनकी संख्या के लिए बिस ट्रिस टेट्राकिस आदि का प्रयोग करते हैं। मैं आपको फिर से बता देती हूँ, जैसे इस टाइप के जो लिगेंड्स होते हैं ना जिनके नाम में पहले से ही डाई लग रहा है, जैसे यहाँ देख पा रहे हो आप ethane one comma three di amine, तो ये हमारा क्या है, इसका नामकरण, इसका नाम है नॉर्मल, तो इसमें पहले से डाई है ही नहीं है, तो और इसकी संख्या कितनी है, दो है, तो डाई तो लगाएंगे नहीं फिर से, जैसे इन्होंने ऊपर बोला था, इसलिए हम यहाँ पर लगा देंगे बिस, क्या लगा देंगे, बिस। ठीक है, तो ये हमारे पॉइंट्स थे। अब इस, इनके थ्रू हम क्या कर पाएंगे, अब हमारी iupac हम इनके थ्रू कर पाएंगे। तो आइए देखते हैं। तो देखो अब यहाँ पे तुमने देखा होगा, अब तुमने देखा होगा कि लिगेंड्स बहुत आ रहे हैं, तो अब आप, आप कहेंगे कि हमें तो लिगेंड्स के नाम ही याद नहीं है कि ये कौन सा लिगेंड है, ये हमें नहीं पता, तो इसके लिए आपको लिगेंड्स याद करने पड़ेंगे, लिगेंड्स के नाम याद करने पड़ेंगे। जैसे देखो लिगेंड तीन टाइप्स के होते हैं, ऋणायनिक लिगेंड, धनायनिक लिगेंड और उदासीन लिगेंड। ऋणायनिक लिगेंड का मतलब क्या, जिनके पास नेगेटिव चार्ज होगा, जिनके पास नेगेटिव चार्जेस होंगे। और पॉजिटिव आयन मतलब पॉजिटिव लिगेंड्स क्या, जो, जो कैटायनिक लिगेंड्स हैं वो कौन से होते हैं, जिनके पास पॉजिटिव चार्ज रहते हैं। तो आइए हम सबके नाम देख लेते हैं एक बार। सबसे पहले हमारा है फ्लोरो। अच्छा, ये माइनस वन का मतलब है ये इसकी ऑक्सीकरण संख्या है। <coughs> किसी भी कंपाउंड के ऊपर जितना भी चार्ज है ना तो उसका मतलब उसकी ऑक्सीकरण संख्या हो जाएगी। वो दो नेगेटिव है या दो पॉजिटिव है, वो उसकी ऑक्सीकरण संख्या है। ये ट्रिक है, याद कर लीजिएगा समझने के लिए। अब देखो फ्लोरो है, उसके पास नेगेटिव वन है तो नेगेटिव वन उसकी ऑक्सीकरण संख्या है। उसका नाम क्या होगा iupac में? फ्लोरो। फ्लोरो या फ्लोरो, आप ये लिख सकते हैं, फ्लोरो। फ्लोरो भी अच्छा है, मतलब फ्लोरो भी हम लिख सकते हैं। सेकंड है हमारा क्लोरीन, इसे हम क्लोरीन बोलते हैं, लेकिन नाम क्या होगा iupac में? क्लोरो। ऐसे ही ब्रोमीन का ब्रोमो, आयोडीन का आयोडो, सी एन, सी एन मतलब साइनाइड, साइनो, सल्फाइड का sulphato, C S three C double O, ये एसिटेट होता है, एसिटेटो, है ना। C O three two negative आ जाए तो carbonato, C L O three negative आ जाए तो क्लोरेटो। नेक्स्ट है S O three two negative आ जाए तो सल्फाइटो, ओ एच नेगेटिव आ जाए तो hydroxo, N O two negative nitrito. तो ये है हमारे ऋणायनिक लिगेंड। क्या है? ऋणायनिक लिगेंड। इसमें एक और, इसमें एक और ऐड कर लीजिए आप, सी टू ओ फोर, इसको नाम बोलते हैं हम ऑक्सिलेटो। इसके पास टू नेगेटिव होता है, ऑक्जेलेटो, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं। अब मैंने बताया था आपको कि कौन से थे हमारे ऋणायनिक हो गए, अब है उदासीन लिगेंड्स। तो उदासीन लिगेंड्स कौन कौन से हैं? तो उदासीन लिगेंड है हमारे एच टू ओ, जिसको हम एक्वा बोलते हैं। वैसे ये जल है हमारा, वाटर है, लेकिन इसे हम क्या बोलेंगे iupac में? एक्वा। सी ओ को कार्बोनिल, एन एच थ्री आ जाए तो एमीन, पी एच थ्री आ जाए तो फास्फीन, सी एच थ्री का होल एन, ट्राई मेथिल एमीन। अब मैंने आपको बताया था नियम में कि अगर किसी के नाम में पहले से ही डाई, ट्राई, टेट्रा कुछ भी आता है तो उनके लिए हम क्या यूज़ करते हैं उनकी संख्या के लिए? बिस, ट्रिस, बिस, ट्रिस, टेट्राकिस, ये सब, ठीक है। वो डिपेंड करता है कि उनकी कितनी संख्या आ रही है। इसके बाद यहाँ पर देखो C H two N S two C H two N S two, इसका पूरा नाम है एथिलीन डाई एमीन। और इसी को हम ई एन का, जो हमने पढ़ा था ना अभी ई एन का होल ट्वाइस, यही ई एन होता है हमारा। इसका पूरा खोल के हमने कंपाउंड मतलब फॉर्मूला दिखा दिया है, वैसे ई एन लिखते हैं। हम्म। उसके बाद C H three N S two है, जिसको हम मेथिल एमीन बोलेंगे, एन ओ है नाइट्रोसिल और एन ओ टू है नाइट्राइल। तो ये सब हमारे होते हैं उदासीन लिगेंड, इनको आप नोट भी कर सकते हैं। और याद रखिएगा उदासीन लिगेंड्स की जो ऑक्सीकरण संख्या होती है वो होती है ज़ीरो। क्या होती है? ज़ीरो। ये मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि आगे iupac बनाने में ये बहुत काम आते हैं। नेक्स्ट है हमारा धनायनिक लिगेंड। तो धनायनिक लिगेंड क्या है हमारे, कौन कौन से हैं, ज़्यादा नहीं है। एन ओ टू पॉजिटिव, उसका नाम होता है nitronium, N O positive nitrosonium, S three O positive hydronium और N H four positive ammonium. तो मोस्ट ऑफ जो लिगेंड्स होते हैं ना वो नेगेटिव ज़्यादा आते हैं, उदासीन ज़्यादा आते हैं, लेकिन जब भी इनको याद कर लीजिए, इन केस आ जाए तो आप अच्छे से बना सकते हैं, ठीक है। तो ये तो बात हुई हमारी बेसिक रूल्स वगैरह की कि हम कैसे कैसे उनका नामकरण करेंगे।
मतलब नामकरण करने करने नामकरण करने में क्या-क्या इंपॉर्टेंट होता है। तो अब हम करने वाले हैं इनके कुछ एग्जाम्पल, जिसके थ्रू आप समझ पाएंगे, नहीं तो एग्जाम्पल के बिना आपको समझ में आएगा ही नहीं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। देखो ये हमारे एग्जाम्पल्स हैं, इनके हमें iupac बनानी है। क्वेश्चन आपको ऐसे दे दिया जाएगा कि निम्न यौगिकों की या निम्न उपसहसंयोजक यौगिकों की iupac नामकरण पद-, नाम, iupac नामकरण पद्धति से नामकरण, iupac पद्धति से नामकरण करिए। तो आपको ऐसे क्वेश्चन करना, क्वेश्चन आएगा, आपको इन चीज़ों ही करनी है। तो मोस्ट ऑफ पेपर में चार या पाँच आती हैं, तो एक iupac बना देंगे तो आपको एक नंबर मिल जाएगा, तो चार बना दी तो चार नंबर, तो बहुत ईजी और है ये, मतलब आप दो मिनट में चार नंबर पा सकते हैं बोर्ड एग्जाम में अगर आपने कर ली अच्छे से तो। तो देखो एग्जाम्पल मेन है, अगर एग्जाम्पल समझ में आया तो सब, सब ईजी हो जाएगा। जैसे आपको ये दे दिया जाएगा, अब मैंने आपको बताया था हमारे पास दो पार्ट होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। एक तो ब्रैकेट वाला होता है और एक ब्रैकेट से बाहर होता है। तो यहाँ पे तो हर चीज़ ब्रैकेट में ही है, तो इसका मतलब क्या, ये हमारा उदासीन उपसहसंयोजक यौगिक है, उदासीन लिगेंड नहीं है, उदासीन कंपाउंड है। तो देखो यहाँ पे ना पॉजिटिव है ना नेगेटिव है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले नाम लिखेंगे लिगेंड का। अब लिगेंड कैसे पहचाने, तो देखो जो भी मेटल होती है ना, जैसे यहाँ पे धातु आयन ये है क्रोमियम, तो उसके आसपास जो लगे हुए हैं ना वो लिगेंड्स होते हैं। अभी हमने पढ़ा था क्या, अ, कि जो एन एस थ्री है, जो एन एस थ्री है वो कौन सा लिगेंड है, वो है उदासीन लिगेंड। तो उसका मतलब एन एस थ्री की जो ऑक्सीकरण संख्या है वो ज़ीरो है, ठीक है। अब देखो एन एस थ्री कितने हैं, थ्री का एन एस थ्री का होल थ्राइज है, मतलब तीन एन एस थ्री हैं। और हमने पढ़ा था नियम में कि अगर लिगेंड की संख्या को हमें व्यक्त करना हो तो किससे करते हैं, डाई ट्राई टेट्रा वगैरह से। तो कितने हैं, तीन हैं, तो यहाँ हम लगा देंगे ट्राई एमीन। क्या लिखेंगे हम, ट्राई एमीन। अभी हमने ये भी पढ़ा था कि अगर लिगेंड्स दो से अधिक आ जाएं भिन्न भिन्न प्रकार के, तो उनके जो नामकरण होता है वो अल्फ़ाबेटिकली अकॉर्डिंग होता है। अगर पहले ए आता है तो ए आएगा, फिर बी, फिर सी, ऐसे करके। तो पहले देखो क्लोरीन और एमीन में पहले ए ही तो आएगा, फिर सी एल। अब सी एल भी कितने हैं, तीन ही हैं, तो हम यहाँ पे क्या लगा देंगे, यहाँ भी हम लगा देंगे ट्राई, और उसका नामकरण क्या हो जाएगा, क्लोरो। क्या हो जाएगा, क्लोरो। अब लिगेंड्स हो चुके हैं हमारे, अब हम लिखेंगे क्रोमियम का नाम, मतलब सी आर का नाम। तो सी आर का नाम क्या है, क्रोमियम। क्या नाम है, क्रोमियम। अब अगर आपको उन पॉइंट्स को याद, आपने पॉइंट्स अच्छे से पढ़े हैं तो आपको याद है कि हम धातु आयन की ऑक्सीकरण संख्या भी लिखते हैं। तो धातु आयन की ऑक्सीकरण संख्या कैसे निकालेंगे, देखो तो जो आपको लिगेंड दे रखे हैं ना, तो उन जिनकी जिसकी ऑक्सीकरण संख्या निकालनी होती है उसको हम एक्स मान लेते हैं। जिनको आता है वेरी गुड, जिनको नहीं आता वो वीडियो देख सकते हैं वो बता के, तब भी मैं यहाँ पर बता, बता दूंगी आपको, तब भी मैं यहाँ आपको बता देती हूँ एक बार, लेकिन अगर आपको अच्छे से समझना है तो उस वीडियो में देख लीजिएगा।
तो देखो इसको हम एक्स मान लेते हैं। अब एक्स मान लिया सी आर को, क्योंकि सी आर की हमें निकालनी है। एन एच थ्री, तो एन एच थ्री की कितनी हो जाएगी, यहाँ प्लस लगाओगे ज़ीरो, क्योंकि वो उदासीन लिगेंड है और मैंने आपको बताया था कि सारे उदासीन लिगेंड की जो ऑक्सीकरण संख्या होती है वो ज़ीरो होती है। मल्टीप्लाई कर दोगे तीन से। अब प्लस लगाओ फिर से। अब यहाँ पे देखो सी एल कितनी होती है, सी एल की माइनस वन होती है, अभी देखा होगा आपने, और यहाँ पे तीन, और इक्वल में लगा देंगे हम यहाँ पे ज़ीरो। यहाँ पूरी इक्वेशन बन गई। अब जैसे हम सॉल्व करते हैं एक्स की वैल्यू निकालने के लिए, वैसे हमें सॉल्व करना है। ये एक्स तीन का मल्टीप्लाई ज़ीरो में करोगे तो zero plus minus minus one में मल्टीप्लाई थ्री का करा तो minus three is equals to zero, तो एक्स बराबर कितना आ गया तीन। इसका मतलब ये एक्स हमारा क्या था, क्रोमियम की ऑक्सीकरण संख्या थी। तो क्रोमियम की ऑक्सीकरण संख्या कितनी आ गई, क्रोमियम की ऑक्सीकरण संख्या कितनी आ गई, तीन। तो ये है हमारी क्रोमियम की ऑक्सीकरण संख्या। इजी था ना? अगर आपको इजी लगा हो तो अच्छे से इन्हें और समझिएगा, और नहीं लग रहा है, डिफिकल्ट लग रहा है, समझ नहीं आ रहा, तो पीछे जाइए, वीडियो फिर से देखिएगा, आराम से बहुत ईजी लगेगा। सिर्फ नियम पढ़ लो एक बार, क्योंकि नियम हमें लगता है कि नियम इंपॉर्टेंट नहीं है, बट नियम पढ़ लोगे ना तो बहुत ईजी हो जाएगा। इसके बाद सेकंड है हमारा, सेकंड है हमारा question K three F E C two O four का होल थ्राइस। अब देखो इसमें क्या है, इसमें क्या है, ब्रैकेट से बाहर है कोई और ब्रैकेट भी है, तो इसका मतलब दो चीज़ें हैं, तो एक पॉजिटिव होगा और एक नेगेटिव। तो पीछे वाला क्या होता है, नेगेटिव, और ऊपर पहले वाला क्या होता है, पॉजिटिव। तो आगे वाला जो पॉजिटिव है वो हमारा एक कंपाउंड है नॉर्मल सा, उसका नाम तो ऐसे ही आ जाएगा पोटेशियम। क्या आ जाएगा, पोटेशियम, पोटेशियम नाम आ गया। अब देखो यहाँ पर लिगेंड कौन सा है पहचानो, तो जो एफ ई आपको पता है वो तो आयरन होता है, मतलब लो धातु है, तो उसका मतलब सी टू ओ फोर का होल थ्राइस हमारा लिगेंड है। और आपने लिगेंड पढ़ भी रखे हैं अच्छे से, तो आप अच्छे से कर भी लेंगे, यहाँ आपको याद रहेगा। सी टू ओ फोर का मैंने क्या नाम बताया था, सी टू ओ फोर का नाम है हमारा ऑक्सिलेटो। क्या नाम है, ऑक्सिलेटो। अच्छा अब देखो जो सी टू ओ फोर है वो कितने हैं, तीन है, तो यहाँ हम लिखाएंगे पहले ट्राई, भूल मत जाना से मैं भूल गई थी अभी, तो ऑक्सलेटो ये हमारा है सी टू ओ फोर का होल थ्राइस, ट्राई ऑक्सिलेटो हो गया। इसके बाद अच्छा <clears throat> एक और चीज़ याद रखना, अगर मेटल आयन आपकी नेगेटिव में आती है, अगर धातु हमारी नेगेटिव में आती है तो जो उसका नाम होता है वो चेंज हो जाता है। चेंज मतलब उसके नाम के पीछे एट लगता है, क्या लग जाता है, एट। जैसे इसका जो एफ ई का नाम है वो फेरस होता है नॉर्मल, लेकिन अगर हम लिख रहे हैं नेगेटिव में, मतलब नेगेटिव में है ना वो, तो यहाँ पे हो जाएगा फेरेट। क्या हो जाएगा, फेरेट, ठीक है। और अब इसकी हमें क्या निकालनी है, इसकी निकालनी है हमें ऑक्सीकरण संख्या। क्या निकालनी होगी, ऑक्सीकरण संख्या। तो ये मैंने आपको बताया था कैसे निकालते हैं, आप खुद निकालिए, अब मैं नहीं बताऊंगी। और अगर कन्फ्यूज़न हो तो वीडियो देखिएगा वो वाली। तो यहाँ पे जो फेरेट की आएगी निकल के तीन आएगी, ठीक है। अगर निकाल के अच्छे से निकालनी है आपको, याद नहीं करनी सबकी, निकालनी होती है, क्योंकि एफ ई के साथ कुछ और भी आ सकता है बाद में।
जैसे अगर आपको लगा कि एफ ई की थ्री आएगी, नहीं, कभी-कभी एफ ई की टू भी आ सकती है, इसलिए मैं बोल रही हूँ आपको सिर्फ निकालनी है। इसके बाद अब देखो ये हो गया, दो समझ में आ गए, एक बिल्कुल ना पॉजिटिव पार्ट था ना नेगेटिव पार्ट था। यहाँ पे पॉजिटिव पार्ट वाला ये था और नेगेटिव पार्ट वाला ये था। अब देखो आपको लगा हो कि ब्रैकेट हमेशा पीछे ही आएगा, नहीं, ब्रैकेट वाला हमेशा आगे भी आ सकता है, तो वो डिपेंड करता है। तो यहाँ पे ब्रैकेट आ गया है तो ये पॉजिटिव पार्ट है, जो ये है नेगेटिव पार्ट है। सबसे पहले हम नाम किसका लिखेंगे, पॉजिटिव पार्ट का। अब पॉजिटिव पार्ट में भी क्या है हमारा, लिगेंड है और धातु आयन है, तो पहला नाम किसका लिखेंगे, लिगेंड का। यस वेरी गुड। तो लिगेंड कौन कौन से हमारे, एमीन और क्लोरीन, ठीक है। सबसे पहले नाम किसका लिखेंगे, एमीन का। अब एमीन कितने हैं हमारे, पाँच हैं, तो पेंटा एमीन क्या लिखेंगे, पेंटा एमीन। फिर क्या लिखेंगे, क्लोरीन। अब आप कहेंगे कि दीदी आपने क्लोरीन तो सिर्फ एक ही लिख दिया, क्योंकि क्लोरीन हमारे पास एक ही है ना, दो तीन तो नहीं है, इसलिए हम ना पे डाई लगाएंगे ना ट्राई लगाएंगे। तो पेंटा एमीन क्लोरीन। इसके बाद यहाँ पर अब ये हमारा धातु आयन है और ये कौन सा है, पॉजिटिव में है, तो उसका नाम बिल्कुल चेंज नहीं करेंगे। तो यहाँ आ जाएगा कोबाल्ट, क्या आ जाएगा, कोबाल्ट। अब यहाँ पे हम क्या मिस करेंगे, यहाँ पे हम लिखनी है इसकी ऑक्सीकरण संख्या। अगर आपने इसकी ऑक्सीकरण संख्या नहीं लिखी ना तो जब भी आपका गलत हो सकता है, तो इसलिए ऑक्सीकरण संख्या लिखना इंपॉर्टेंट है। अब देखो यहाँ पे तो जो पेंटा एमीन क्लोरीन कोबाल्ट है, कोबाल्ट की हमें ऑक्सीकरण संख्या निकालनी है, तो कैसे निकालेंगे, कोबाल्ट को एक्स मानो, इसकी ज़ीरो होती है, सी एल की माइनस वन, अच्छा ये भी चीज़ है, इसको भी लेना है हमें, तो सी एल कितने हैं, माइनस वन मल्टीप्लाई टू, तो यहाँ आ जाएगी कोबाल्ट की तीन। अभी आप देख पा रहे होंगे कि सबकी तीन तीन आई है, इसका मतलब ये नहीं कि हर धातु की तीन ही आएगी, नहीं, निकालेंगे तो दो भी आती है, एक भी आती है, ज़ीरो भी आती है, तो उसको भी हम देखेंगे। अब देखो ये हमारा पॉजिटिव पार्ट कंप्लीट हो गया, अब आएगा नेगेटिव पार्ट, तो उसका नाम तो नॉर्मल आ जाएगा क्लोराइड ही, क्लोराइड आ जाएगा, ठीक है। इसके नाम में कोई चेंज नहीं होता नेगेटिव पार्ट के, अगर वो पॉजिटिव में भी आता तब भी इसके नाम में कोई चेंज नहीं होता। अब देखो इधर ये फोर्थ वाला जो है वो आप खुद करना, क्योंकि ये मैंने समझा दिया है, ये जो ब्रैकेट के ब्रैकेट वाला है और आगे वाला है, तो जो आगे वाला है वो पॉजिटिव है और जो ब्रैकेट वाले हैं वो नेगेटिव है, तो अपने आप करना। मैंने बता दिया है कि एन आई को मतलब सी एन का जो सी एन लिगेंड है वो हमारा, उसका नाम क्या होता है, उसकी ऑक्सीकरण संख्या क्या होती है, तो आराम से करिएगा। इसके बाद यहाँ देखो ये वाला करते हैं हम, ठीक है। अब इसमें क्या है, जो ब्रैकेट है वो आगे है और बाकी का पार्ट पीछे है, तो ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है। तो अब हम लिखेंगे किसका नाम, लिगेंड का नाम लिखेंगे। अब यहाँ पर लिगेंड हमारे दो हैं, लेकिन यहाँ पे दिक्कत क्या है कि आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि ई एन क्या होता है। तो जो मैंने अभी बताया था आपको कि ये जो है ये उदासीन लिगेंड में जो आता है ई एन, इसका ये होता है, लेकिन आपने क्या, आपके पास क्या आया है, ई एन आया है, तो याद रखिएगा इसको हम ई एन बोलते हैं, ई एन से शो करते हैं। इसकी शॉर्ट फॉर्म क्या है, ई एन। इसका नाम क्या है, एथिलीन डाई एमीन। और इसका नाम एक और होता है वन कॉमा टू, एक मिनट, इसका नाम एक और होता है एथेन वन टू डाई एमीन, ठीक है, डाई एमीन, तो याद रखिएगा। तो उसका नाम कौन सा है, तो अब देखो यहाँ पे इसका जो नाम स्टार्ट हो रहा है वो एथेन, मतलब ई से स्टार्ट हो रहा है, तो पहले क्या आएगा, सी एल आएगा। तो सी एल कितने हैं हमारे, सी एल है हमारे डाई, तो डाई क्लोरो, आप क्लोरो लिख दो, क्लोराइडो लिख दो, कोई टेंशन नहीं है, लेकिन आपको क्लोरीन लिखना, क्लोरीन गलत हो जाएगा, इसलिए क्लोरो या क्लोराइडो लिख सकते हो आप। तो डाई क्लोरो, अब ये कितने हैं, टू हैं। अब हमने तो यहाँ पे डाई लगा दिया क्योंकि इसके नाम में ना डाई आता ना ट्राई आता, बट इसके नाम में तो डाई आता है ना, तो इसके लिए हम लगाएंगे बिस, ट्रिस या टेट्रा, किसका यूज़ करेंगे। तो देखो दो के लिए हम लगाते हैं बिस, क्या लगाते हैं, बिस। ये उन्हीं के लिए है जिनके, जिनके नाम में पहले से ही डाई या ट्राई, ट्राई या टेट्रा आता है, ठीक है। तो बिस आ गया। अब इसका नामकरण क्या लिखा था हमने, अभी देखा था ना, एथीन वन टू डाई एमीन, ठीक है, ये हमारा ई एन का नाम है। और होल वाइज था तो दो थे संख्या, तो बिस आ गया। अब देखो जो सी ओ है वो पॉजिटिव में है, उसका नाम क्या हो जाएगा, कोबाल्ट। क्या नाम हो जाएगा, कोबाल्ट। और अब क्या है हमारा S O four, S O four negative में नॉर्मल नाम आ जाएगा इसका, क्या, सल्फेट। क्या नाम आ गया, सल्फेट। अच्छा एक और चीज़, अभी आपने यहाँ पे देखा होगा, देखो ये जो सी ओ है ये भी सी ओ है और ये भी सी ओ है, लेकिन इसका नाम कार्बोनिल है और इसका नाम कोबाल्ट है। तो याद रखिएगा इसका डिफरेंस क्या होता है, अगर सी के साथ जो ओ है वो स्मॉल में आए तो वो है हमारा कोबाल्ट, क्या है, कोबाल्ट। और अगर सी के साथ ओ उसके सिमिलर उसमें नंबर उसके साइज़ में आए तो उसको हम बोलते हैं कार्बोनिल, ठीक है। इससे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सी ओ कौन सा है और कार्बोनिल कौन सा है, कोबाल्ट कौन सा है, तो ये आप अच्छे से कर लीजिएगा। सिक्स वाला आप अपने आप कर सकते हैं, ये वाला भी अपने आप कर सकते हैं, ये भी आप अपने आप कर सकते हैं, सारे ईजी हैं, ट्राई करिएगा, कर लेंगे आप आराम से। अब यहाँ देखो नाइन्थ वाला, नाइन्थ वाले में क्या है, बस कुछ नहीं है, यहाँ पे टू नेगेटिव पहले से ही आ रहा है, मतलब ये जो है ना इसकी iupac ऐसे आई है, जेड एन का हो एच होल का फोर और टू नेगेटिव, इसका मतलब ये जो है ऋणायन में आया है, जो हमारा कंपाउंड है वो ऋणायन में है। तो उसका नामकरण कैसे करेंगे, नॉर्मल है, कुछ नहीं है। देखो ओ एच वाला लिगेंड क्या है हमारा, ओ एच है, उसका नाम लिख दो टेट्रा टेट्रा, इसका नाम है हाइड्रोक्सो, मैंने बता रखा है, देख सकते हैं आप, लिख सकते हैं उन चीज़ों को जो मैंने लिखवाई थी लिगेंड्स के नाम, नोट कर लीजिएगा। हाइड्रोक्सो, अब टेट्रा हाइड्रोक्सो हो गया। जिंक, मैंने बताया था हमारा जो धातु है अगर वो ऋणायन में आ रहा है, मतलब नेगेटिव में आ रहा है, तो उसका नाम क्या हो जाएगा, जिंकेट, मतलब उसके नाम के पीछे क्या लग जाएगा, एट, तो जिंक होता है, जिंकेट हो गया। अब इसकी iupac निकाल, मतलब इसकी ऑक्सीकरण संख्या निकालनी है, कैसे निकालोगे, तो देखो इसका जो रोल है ना, इसका रोल दो चीज़ों में है। एक तो उसका नाम आ जाएगा आयन, यहाँ पे हम आयन भी लिखेंगे क्योंकि ये आयन है ना पूरा, तो जो हमारा जिंक है ना उसकी हम ऑक्सीकरण संख्या निकालेंगे तब भी इसका यूज़ है। कैसे, तो जिंक को हम एक्स मानेंगे, ओ एच की होती है माइनस वन, मल्टीप्लाई करेंगे फोर से, और इक्वल में हम ज़ीरो मानते थे हर जगह, हमने पहले ज़ीरो लिखी थी नहीं लिखी थी, जब हमने सॉल्व किया था तो ज़ीरो लिखा था। लेकिन अगर किसी भी कंपाउंड के ऊपर ऐसे कोई चार्ज आ जाए पॉजिटिव या नेगेटिव का, तो इक्वल में वही नंबर आ जाता है। तो ये माइनस का टू है तो माइनस का टू आ जाएगा, एक्स माइनस फोर माइनस के टू, तो वैल्यू सॉल्व करेंगे तो यहाँ आ जाएगा प्लस के टू, तो ये है हमारी एक्स की वैल्यू। तो जिंकेट का कितना आ गया ऑक्सीकरण संख्या टू, और पीछे क्या लगा देंगे आयन। अगर टू नेगेटिव है तब भी आयन लगाएंगे, अगर पॉजिटिव है तब भी आयन लगाएंगे, ठीक है। ऐसे ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। समझ में आया? तो आई होप, आई होप आपको ये एग्जाम्पल समझ में आए हों और आप ट्राई करेंगे अपने आप से भी। और अगर प्लीज़, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, जिनको भी नीड है उनके साथ शेयर कीजिए। ऐसी वीडियोस, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोस और प्लेलिस्ट को आप देख सकते हैं हमारे चैनल में जाकर, और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you so much.